नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Swadesh Vishesh. मैं हूं आपके साथ प्रशांत पांडे। हवाई जहाज से लेकर गैजेट्स तक, चिप्स से लेकर टॉयज तक, हर सेक्टर में भारत के आत्मनिर्भर होने का मिशन दम भर रहा है। और मेड इन India की यही ताकत अब न सिर्फ घरेलू जरूरत के हिसाब से प्रोडक्शन कर रही है, बल्कि विदेशों में भी देसी गुड्स की डिमांड तेजी से बढ़ी है। आज हम ऐसे ही एक उभरती हुई इंडस्ट्री की बात करेंगे। ये इंडस्ट्री है खिलौनों की दुनिया से जुड़ी हुई। एक जमाना था जब देसी खिलौनों में स्थानीय कला की तस्वीर झलका करती थी, लोग इसे हाथों हाथ लेते थे। लेकिन चीन से आने वाले सस्ते खिलौनों ने स्थानीय बाजार को बुरी तरह प्रभावित कर रखा था। मगर उससे निपटने के लिए सरकार ने और खासकर पीएम मोदी ने स्थानीय खिलौनों को बढ़ावा देने की पुरजोर वकालत की और इस दिशा में बड़े और ठोस कदम भी सरकार की ओर से उठाए गए। भारत में चीनी खिलौनों की धमक इतनी बढ़ गई थी कि क्वालिटी को ताक पर रख दिया गया था। इससे निपटने के लिए सरकार ने खास सर्वे कराया और इस सर्वे में पाया गया कि 80% से ज्यादा चीन में बने खिलौने जो हमारे मार्केट में उपलब्ध हैं वो हमारे बच्चों के लिए बेहद खतरनाक है। इनमें लेड की मात्रा पाई गई, साथ ही कई मानकों पर ये खिलौने खरे नहीं उतरे। बीआईएस यानी ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स का एक्शन अभी भी जारी है और इस कार्रवाई के कारण ही भारतीय खिलौनों की रौनक और जो खोई हुई चमक है वो देसी मार्केट में एक बार फिर बिखरनी शुरू हो चुकी है। आंकड़ों में हम आपको खिलौनों के बाजार में भारत की लंबी छलांग की पूरी कहानी भी बताएंगे, मगर सवाल उठता है कि हमारी तैयारी और एक्शन क्या चीन को टक्कर देने के लिए काफी हैं? आगे किस तरह के बड़े रिफॉर्म्स की आवश्यकता होगी होंगी, इस पर चर्चा। मगर पहले देख लेते हैं कि खिलौनों के मामले में भारत के आत्मनिर्भर होने की तस्वीर कैसे बन रही है और इस पर कुछ महीने पहले पीएम मोदी ने अपने कार्यक्रम मन की बात में किस तरह से फोकस किया था।
भारत के पास टॉयज एक्सपोर्ट्स में पावर हाउस बनने की पूरी क्षमता है। मैंने स्पोर्ट्स और गेम्स में भारत की समृद्ध विरासत की खास तौर पर चर्चा की थी। भारत के स्थानीय खिलौने परंपरा और प्रकृति दोनों के अनुरूप होते हैं, इको फ्रेंडली होते हैं। मैं आज आपके साथ भारतीय खिलौनों की सफलता को शेयर करना चाहता हूं।
हमारे यंगस्टर्स, स्टार्टअप्स और एंटरप्रेन्योर्स के बूते हमारी टॉय इंडस्ट्री ने जो कर दिखाया है, जो सफलताएं हासिल की है, उसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की होगी। आज जब भारतीय खिलौनों की बात होती है तो हर तरफ वोकल फॉर लोकल की ही गूंज सुनाई दे रही है। आपको ये जानकर भी अच्छा लगेगा कि भारत में अब विदेश से आने वाले खिलौनों की संख्या लगातार कम हो रही है। पहले जहाँ 3000 करोड़ रुपए से ज्यादा के खिलौने बाहर से आते थे, वहीं अब इनका आयात 70% तक घट गया है। और खुशी की बात ये कि इसी दौरान भारत ने 2600 करोड़ रुपए से अधिक के खिलौनों को विदेशों में निर्यात किया है, जबकि पहले 300-400 करोड़ रुपए के खिलौने ही भारत से बाहर जाते थे। और आप तो जानते ही हैं कि ये सब कोरोना काल में हुआ है। भारत के Toy Sector ने खुद को ट्रांसफॉर्म करके दिखा दिया है। इंडियन मैन्युफैक्चरर्स अब इंडियन माइथोलॉजी, हिस्ट्री और कल्चर पर आधारित खिलौने बना रहे हैं। देश में जगह-जगह खिलौने के जो क्लस्टर्स हैं, खिलौने बनाने वाले जो छोटे-छोटे उद्यमी हैं, उन्हें इसका बहुत लाभ हो रहा है। इन छोटे उद्यमियों के बनाए खिलौने अब दुनिया भर में जा रहे हैं। भारत के खिलौना निर्माता विश्व के प्रमुख ग्लोबल टॉय ब्रांड के साथ मिलकर भी काम कर रहे हैं।
और चलिए अब हमारे सहयोगी अनुराग शाह का रुख करते हैं और वो बता रहे हैं कि किस तरह से सफलता की नई कहानी लिख रही है भारत की टॉय इंडस्ट्री।
कुछ साल पहले तक खिलौनों में भारत जो है बड़े पैमाने पे इंपोर्ट करता था, लेकिन पिछले चार सालों में जो स्थिति है वो पूरी तरह से बदल गई है। खिलौनों का जो एक्सपोर्ट है वो भारत के द्वारा 240 परसेंट तक बढ़ गया है और इंपोर्ट जो है वो 70 परसेंट तक कम हुआ है। इसके पीछे बड़ी वजह है कि सरकार के द्वारा भी बड़ी मात्रा में प्रोत्साहन दिया गया है। घरेलू खिलौना इंडस्ट्रीज़ को बीआईएस के नियम लागू किए गए हैं, तो अगर आप कोई विदेश से भी आपको कोई कंपनी इंपोर्ट करना चाहती है तो बीआईएस के नियम लागू होते हैं। इसके अलावा एक हज़ार से ज़्यादा जो कंपनियों को उनको लाइसेंस दिए गए हैं बीआईएस निर्मित खिलौने बेचने के लिए, तो इससे बड़ी मात्रा में रोजगार उत्पन्न हो रहा है। और सबसे बड़ा जो लक्ष्य है कि एक्सपोर्ट को बढ़ावा देना, तो घरेलू खिलौना इंडस्ट्री जो है वो लगातार बढ़ रही है। उसकी साइज़ जो है पिछले चार सालों में तीन गुना तक बढ़ गई है और आने वाले वक्त में जो अनुमान है कि 2024-25 तक ये तीन अरब डॉलर से भी बड़ी हो जाएगी। Anurag Shah, ET now Swadesh के लिए।
और इसी पर खास चर्चा के लिए हमारे साथ मेहमानों का एक खास पैनल है। सबसे पहले परिचय करा दें, हमारे साथ हैं मनु गुप्ता साहब जो कि चेयरमैन हैं Toys Association of India के। मनु जी, बहुत बहुत स्वागत आपका। इसके साथ ही अमिताभ खरबंदा सर हैं जो कि डायरेक्टर हैं सन रॉड अपैरल्स मैन्युफैक्चरिंग को प्राइवेट लिमिटेड से। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत। सबसे पहले मनु जी, मैं आपके पास आना चाहूँगा। भारतीय टॉय बाजार की अगर हम इस ग्रोथ स्टोरी का आकलन कर रहे हैं, आंकड़ों के जरिए तो बहुत सारी चीज़ें हम दर्शकों के सामने रखेंगे ही, लेकिन चूंकि आप लोग बहुत क्लोजली यहाँ पर जुड़े हुए हैं और बहुत सारे डेटा से आप गुजरते हैं, इस पूरी सक्सेस स्टोरी को किस तरह से देख रहे हैं और क्या बड़ा बदलाव आया है जिसकी वजह से आज इस तरह के फिगर्स हमारे सामने हैं?
बहुत बहुत धन्यवाद प्रशांत जी, आपने बहुत सही शब्दों में कहा है कि बहुत बड़ा बदलाव आया है।
सर, मैं चाहूंगा आप अपने आप को अनम्यूट कर लें जरा।
बदलाव किया, मैं तो अन, आ, क्या मेरी आवाज सुन पा रहे हैं?
जी जी
मैं तो अनम्यूट ही हूँ जी। Are you able to hear me?
Ji.
Amit you Prashant या सो मैं आपको कहना बताना चाह रहा था प्रशांत जी, बहुत बड़ा बदलाव आया है। बदलाव क्या आया है और क्यों आया है, ये आपका सवाल था। आ, बदलाव का जो मुख्य कारण है वो भारत सरकार की नीतियां हैं। भारत सरकार एक कंसिस्टेंट पॉलिसी लाई जिससे ये जो छोटा सा लघु उद्योग था उसे एक इंडस्ट्री के रूप में पहचान मिली। जैसे कि आपने बताया, सुरक्षा मानकों का पहले अनुपालन करने के लिए ना केवल भारतीय कंपनियों को, विदेशी कंपनियों को भी कहा गया। उसके बाद आयात शुल्क में वृद्धि की गई। वो वृद्धि के बाद एक लेवल प्लेइंग फील्ड क्रिएट हुआ। जैसा कि हम जानते हैं कि विश्व की जो खिलौना फैक्ट्री है वो चीन है, और चीन अपने एक्सपोर्टर्स को, अपने मैन्युफैक्चरर्स को ओवर सब्सिडाइज कर रहा था। तो जब भारत ने वो आयात शुल्क बढ़ाया तो एक लेवल प्लेइंग फील्ड क्रिएट हुई, जिससे भारत में जो खिलौना बनाना चाह रहा था, जो खिलौना बना रहा था, उनको उचित अवसर मिले। अवसरों का उन्होंने लाभ उठाया, क्योंकि मैक्रो पॉलिसी उनके फेवर में थी। एक इकोसिस्टम क्रिएट हुआ। इकोसिस्टम क्रिएट होने के बाद आज आज फाउंडेशन बन गई है। भारत अभी भी विश्व में बहुत छोटी भूमिका निभा रहा है। विश्व की मार्केट लगभग सात लाख करोड़ की है। हमारा आयात लगभग पॉइंट पांच प्रतिशत है, लेकिन जैसा हमारा एक्सपोर्ट लगभग पॉइंट पाँच प्रतिशत है, लेकिन जैसा आपने बताया निर्यात भी हमारा बढ़ेगा, आयात हमारा बहुत घट गया है। इसकी मुख्य कारण भारत सरकार की नीतियां ही हैं। और प्रधानमंत्री मोदी जी जब 15 अगस्त को लाल किले से कहते हैं कि आपको भारतीय खिलौना लेना है, तो आप यकीन मानिए, ऐसे भारत का खिलौना निर्माता मैंने आपको बताना चाहता हूं कि भारत का उपभोक्ता उसे पहचानता है और वो भारत के खिलौनों की तरफ रुख करता है। ये है हमारे प्रधानमंत्री, ये है हमारा नेतृत्व जो हमें एक दिशा और नई दशा प्रदान कर रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो ये बात बहुत तय है कि जिस तरह के रिफॉर्म्स हाल फिलहाल किए गए हैं, जिस तरह की नीतियां बनाई गई हैं और जिस एक्शन की हम बार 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 बात कर रहे हैं, उसने एक स्पेस दिया है जिसकी वजह से जो है इंडस्ट्री में इस तरह की रोशनी, इस तरह की रौनक नजर आ रही है। फिर भी थोड़ा मैं क्रिटिकल होऊंगा, अमिताभ जी मैं आपके पास आना चाहूंगा। क्या आप मानते हैं, चूंकि आप लोग तो उस कोर बिजनेस से डील कर रहे हैं और साल दर साल आपने देखा होगा, वो चैलेंजेस भी देखे होंगे और वो जो दिक्कतें हैं जिसकी वजह से ये इंडस्ट्री उस तरह से नहीं फल फूल रही थी, उन दिक्कतों को भी देखा होगा। क्या मानते हैं कि क्या ये मौजूदा हाल फिलहाल कुछ सालों में जिस तरह की का एक्शन लिया गया है, जिस तरह की नीतियों में बदलाव किए गए हैं, जिस तरह का एग्रेशन आया है, ये उसका परिणाम है या ये तैयारी हमारी पहले से थी जो हमको अब एक्सपोर्ट के नंबर्स में दिख रही है, इंपोर्ट के नंबर्स में दिख रही है?
आ, इसके अंदर दो पहलू हैं। पहला चीज आपने जो कहा कि ये आ, ये नया ट्रेंड है या फिर ये पहले से ऐसा कुछ ट्रेंड चल रहा था। देखिए, India हमेशा से कुछ ना कुछ खिलौने एक्सपोर्ट कर रहा था। जैसे हम 30 साल से खिलौने एक्सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन वॉल्यूम बहुत कम था। आ, अभी जो बढ़ोतरी हुई है वो पिछले पांच साल में ट्रेंड एकदम अपवर्ड गया है, जहां पे एक्सपोर्ट हमारा एकदम बूम करना शुरू करा है। एंड अगर आप इसके आंकड़े देखें तो पिछले पांच साल के अंदर, छह साल के अंदर हमारा ऑलमोस्ट 300% ग्रोथ हो चुका है एंड ये कंटिन्यू करेगा। ये इसके अंदर गवर्नमेंट की पॉलिसीज बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लस साथ साथ जो India में धीरे धीरे क्रिटिकल मास टॉय मैन्युफैक्चरर्स का बढ़ता जा रहा है। uh, आज की डेट पे, आज से 10 साल पहले कोई टॉय का कस्टमर India आता था तो उसको चार शहर जाना पड़ता था, तीन फ्लाइट लेनी पड़ती थी, तो जाके वो पांच छह सप्लायर से मिल पाता था। आज की डेट में वो नोएडा नोएडा के अंदर उसको पास दस फैक्ट्रियां हैं जहां पे वो जाके अपने सप्लायर से मिल सकता है। तो ये जो है उनके अपने कस्टमर्स के कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस को इम्प्रूव कर रहा है और इससे बहुत कस्टमर्स ज्यादा India आने शुरू हुए हैं। पहले India में कोई इंटरनेशनल टॉय फेयर नहीं होता था, अब पिछले एक साल में हमारे तीन इंटरनेशनल टॉय फेयर हो चुके हैं, जो कि बहुत बड़ा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है India के लिए। तो जो ये जो जो फाउंडेशन है वो पहले से धीरे धीरे बन रहा था, लेकिन पिछले पांच साल में फाउंडेशन और स्ट्रांग हुआ है। हमारी पॉलिसीज जो हैं हमें सपोर्ट कर रही हैं एंड कस्टमर्स ने India की क्वालिटी को और India के मैन्युफैक्चरर्स को पहचानना शुरू करा है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो ये एक बड़ा बदलाव है कि किस तरह से इस मार्केट में जिस स्पेस की मैं बात कर रहा हूं वो स्पेस किस तरह से बना। और जिस तरह से अमिताभ जी ने कहा कि साहब तैयारी हमारी पहले से थी, हम रोज रोज करके आगे बढ़ रहे थे, लेकिन हाल फिलहाल जो एक एग्रेशन आया है, जो एक तरह से नीतियों में या जिस तरह से जो चीनी खिलौने हैं उनको लेकर जिस तरह का एक्शन नजर आया है, उसने कहीं ना कहीं इस इंडस्ट्री को फलने फूलने का एक बेहतर माहौल, बेहतर मौका दिया है। मनु जी, ज़रा हम चीनी खिलौनों को अगर देखें, मेड इन चाइना खिलौनों की, अभी जो मार्केट में उनका दबदबा है वो किस तरह का है, और हाल फिलहाल जिस तरह के एक्शन लिए गए हैं या बीआईएस की ओर से जो हमने देखा कि लगभग 80% से ज़्यादा खिलौने जो मार्केट में मौजूद थे वो बच्चों के लिए ठीक नहीं थे, बहुतों में लेड की मात्रा पाई गई। ये इन सारी चीज़ों को देखें फिर भी अभी क्या चीनी खिलौने जो स्टैंडर्ड के हैं उनका दबदबा अभी कायम है भारतीय मार्केट में?
अभी आप किसी भी रिटेल स्टोर पे, किसी भी टॉय शॉप में जाएंगे तो आपको बहु आयात में भारत में निर्मित खिलौने ही मिलेंगे, क्योंकि जैसे आपने पहले बताया कि भारत में सुरक्षा मानक लग चुके हैं खिलौनों पे। केवल उनतीस कंपनियां ही हैं विदेश की जिनके पास वो खिलौना बनाने की भारत के मानकों के अनुरूप अनुमति है। और जैसा कि आपने ही पहले बताया कि लगभग हजार से ज्यादा कंपनियां हैं भारत में जिनके पास उन सुरक्षा मानकों के अनुरूप खिलौना बनाने की सर्टिफिकेट है। तो इसके करते एक बहुत बड़ा क्रिटिकल मास, जैसे अमिताभ जी बता रहे थे, अवेलेबल है भारत के खिलौना मैन्युफैक्चरर्स को। तो मार्केट में अब भारत के खिलौनों की स्थिति बहुत मजबूत हुई है। यही यही बात हमारी आंकड़ों में भी दर्शाई जा रही है। चीन में जो चीन की जो स्थिति है, चीन लगभग खिलौनों की टॉय फैक्ट्री है, पिचासी प्रतिशत खिलौना पूरी दुनिया में जो बनता है वो चीन से ही आता है। तो अब मैं यूएस की भी बात करूंगा। Last year US toy station की वेबसाइट के अनुसार बयासी प्रतिशत खिलौना जो चाइना से आ, जो जो यूएसए में बिका वो चीन से आया। लेकिन भारत में जिस तरह का चीन से खिलौना आ रहा था उसमें लेड की मात्रा, उसमें कैडमियम की मात्रा बहुत अधिक थी। क्वालिटी काउंसिल ऑफ India ने जब ये एक सर्वे करा जिसमें तिरासी प्रतिशत खिलौने भारत के फेल, भारत में जो बिक रहे थे वो चीन से बने हुए थे, फेल हुए। उसके बाद ही सरकार हरकत में आई और जब सरकार ने जब बोलना शुरू किया तो भारत की टॉय इंडस्ट्री ने अपना रंग दिखाना शुरू किया।
बिल्कुल बिल्कुल। तो भारतीय जो टॉय इंडस्ट्री है उसमें रौनक आई और जो खोई हुई एक चमक थी वो पाई इसलिए है क्योंकि वाकई जो एक्शन लिया गया उसने पूरी तरह से भारतीय जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको भी एक चैलेंज भी दिया कि साहब आप उस तरह के खिलौने बनाइए जिसकी डिमांड भारत में है, जो कंज्यूमर है वो क्या क्या चाहता है उस तरह की डिमांड को मैच कीजिए। हम चैलेंजेस पे भी आएंगे, लेकिन इस बीच हमारे साथ बेहद खास मेहमान जुड़ गई हैं। हमारे साथ मीनू चोपड़ा जी हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं All India Artisans and Craft Work Welfare Association से। मीनू जी, बहुत बहुत स्वागत आपका। और जो सबसे अहम सवाल है और जिसके बारे में आ, मीनू जी से हमारा संपर्क टूट गया है, आ, हम उनसे दोबारा चर्चा करने की कोशिश करेंगे, लेकिन अमिताभ जी एक चीज़ मैं समझना चाहूँगा कि जब मैं उस डिमांड की बात करता हूँ, जब मैं बात करता हूँ कि हम उस स्टैंडर्ड को मैच कर पा रहे हैं या नहीं, या जो हम देसी खिलौने बना रहे हैं क्या वो चॉइसेस जो कंज्यूमर की है उसके हिसाब से वो बेहतर हो रहे हैं, क्या इसमें ज़्यादा फोकस ऐसा है कि भाई आप उन स्टैंडर्ड प्लेयर्स के साथ ही शेक हैंड कीजिए जिनको इसमें अनुभव हासिल है, क्या इस तरह के कदम उठाए जा रहे हैं?
अ, <clears throat> देखिए, जो खिलौनों के अंदर आपके कुछ चीजें हैं जो कि लगातार सालों साल चलती बिकती हैं, जैसे आपके वुडन टॉयज हैं, आपके डॉल्स हैं, आपके सॉफ्ट टॉयज हैं। फिर इनके साथ साथ होते हैं जो आपके जिसको फैशन आर्टिकल या ट्रेंड आर्टिकल कहते हैं, जो कि किसी वीडियो के कारण फेमस पॉपुलर हो गए या कुछ हो गए। तो जो स्टैंडर्ड आइटम्स हैं वो तो India में आपको पूरी मात्रा में सब तरीके की क्वालिटी, सब तरीके के प्राइस पॉइंट्स में मिलते हैं। लेकिन जो नए आइटम है इनको बनाने के लिए आ, हमारे पास अभी जैसे आ, जहां जिसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक कंटेंट ज्यादा हो तो उसकी टेक्नोलॉजी कम है India के अंदर। लेकिन हमारे जो मैन्युफैक्चरर्स हैं जब आ, आ, उनके पास कोई सैंपल आ जाता है तो उसको सही तरीके से India में डेवलप कर पाते हैं। इसके लिए कुछ कंपोनेंट्स हमें इंपोर्ट करने पड़ते हैं, लेकिन मेजरली काम जो है हम इंडियन मैन्युफैक्चरिंग के साथ बना लेते हैं। तो जो डिमांड है वो थोड़ी सी स्लो मीट होती है फैशन आर्टिकल्स की या जो किसी मूवी के ऊपर बेस्ड हैं उन सब की, लेकिन वो इंडियन मैन्युफैक्चरर्स मीट कर लेते हैं।
ये बड़ी बात है और ये इस सवाल तक मैं आने वाला था, लेकिन आपने उसका जवाब दिया कि जिस तरह के हम मर्चेंडाइज देखते हैं, हम प्रमोशनल कैंपेन्स में भी देखते हैं कि जिस तरह से बड़े फेमस कैरेक्टर्स हैं उनके जो टॉयज आते हैं, मर्चेंडाइज आती हैं, क्या हम उस मामले में भी अपने आप को इवॉल्व कर रहे हैं? तो हाँ, उसका जवाब है कि हाँ, हम इवॉल्व कर रहे हैं, हम उस स्टैंडर्ड को मैच करते हुए नजर आ रहे हैं। मनोज जी, एक चीज़ मैं समझना चाहूँगा कि जो ये पूरा भारतीय टॉय इंडस्ट्री है, इसका जो स्ट्रक्चर है वो किस तरह का है और जो की प्लेयर्स हैं वो कौन-कौन से हैं, या जो हम रीजन की बात करें तो भारत में वो कौन-कौन से रीजन हैं जो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं?
प्रशांत जी, भारत में टॉय इंडस्ट्री बहुत अव्यवस्थित है, फ्रेगमेंटेड है, स्कैटर्ड है। लेकिन अब फिर भी अगर कुछ मैन मेड टॉय क्लस्टर्स की बात करें तो दिल्ली एनसीआर सबसे बड़ा टॉय क्लस्टर होगा, कर्नाटका राज्यों के रूप में सबसे बड़ा टॉय एक्सपोर्टर होगा, और इसके अलावा तमिलनाडु में और महाराष्ट्र में भी काफी फैक्ट्रीज पाई जाती हैं। ट्रेडिशनल टॉयज की बात करें तो भारत एकमात्र देश है विश्व में जिसके पास 12 जीआई टैग्स हैं। तो जी जो 12 जीआई टैग्स हैं ये ये अपने आप में जो भारत की जो रिच सभ्यता है उसको दर्शाते हैं कि भारत में हस्तकला में भी जो टॉयज बनते हैं वो बहुत सालों से, बहुत पीढ़ियों पीढ़ियों दर पीढ़ियां बनते आ रहे हैं। तो लगभग 5 मॉडर्न टॉय क्लस्टर भारत में नए बनने जा रहे हैं, जिसमें इंदौर में दो टॉय क्लस्टर बन रहे हैं, जेवर में जो नया एयरपोर्ट बन रहा है यूपी के, उसमें एक बहुत बड़ा टॉय क्लस्टर बन रहा है, एक कुशाखेड़ा राजस्थान में बहुत बड़ा टॉय क्लस्टर बन रहा है, और एक तेलंगाना में हैदराबाद के पास एक बहुत बड़ा टॉय क्लस्टर बन रहा है। तो 5 नए मॉडर्न टॉय क्लस्टर बन रहे हैं जो ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड हैं उनके अलावा।
बिल्कुल बिल्कुल। तो ये ये जो तैयारियां हैं वो साफ तौर पर नजर आ रही हैं और इस लिहाज से ये इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स हैं भारत की टॉय इंडस्ट्री जो है उसको ग्रो करने में। और अमिताभ जी, एक चीज़ मैं समझना चाहूँगा, जब हम बात करते हैं हैंडीक्राफ्ट्स की तो हमने जैसा जिक्र भी किया और हम अपने दर्शकों को भी सामने रख रहे हैं कि चाहे आंध्र प्रदेश हो, उड़ीसा हो, कर्नाटक हो, असम हो, उत्तर प्रदेश के कई इलाके हैं, आदिवासी इलाके कई ऐसे हैं जहाँ के जो हैंडीक्राफ्ट खिलौने हैं उनको लेकर बार-बार पीएम मोदी ने भी जिक्र किया है। इस दिशा में जो काम हो रहा है या यहाँ पर किस तरह की डिमांड नजर आ रही है और आपको क्या लगता है कि अभी कितना काम किया जाना आवश्यक है?
देखिए, जो India के जीआई टैग क्लस्टर्स हैं, इनके खिलौने काफी ट्रेडिशनल हैं और ट्रेडिशनल तरीके से बनाए जाते हैं। जहाँ पे मॉडर्न रिटेल के अंदर इनको बेचने के लिए जो पैकेजिंग चाहिए, जो इनके पीछे की जो कहानी सुनाना है, जो उनके सेलिंग के तरीके हैं, वो थोड़ा सा इन सब क्लस्टर्स को इम्प्रूव करना पड़ेगा। इनको गाइडेंस चाहिए होगी। वहां पे आ, आ, कोई हब एंड स्पोक मॉडल बना के कोई बड़ी कंपनी इन सबका मटेरियल लेके आगे इनको इंटरनेशनल लेवल पे लेके जाए, या फिर जो बड़े इंडियन रिटेल आउटलेट्स है वहां पे एक ऑर्गेनाइज तरीके से प्रेजेंट करे तो काफी एडवांटेज मिलेगा। हमारी टॉय एसोसिएशन ने हमेशा ही जीआई टैग क्लस्टर्स को प्रमोट करा है। अभी हमारी जितनी एग्जीबिशंस हुई हैं, हमने जीआई तीन चार जीआई टैग क्लस्टर्स को हमने फ्री जगह दी है कि वो अपने टॉयज दिखा सकें। हमने अपने मेंबर्स को बोला है कि उनके टॉयज इन क्लस्टर्स की मदद करें, इनको आगे प्रमोट करें कि अपने डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क में, अपने रिटेल नेटवर्क में। लेकिन एक गवर्नमेंट की तरफ से अगर एक ऑर्गेनाइज्ड तरीके से कोऑपरेटिव बना के वहां से, से इनको modern packaging, modern design, modern promotion के साथ करा जाए तो जीआई टैग क्लस्टर्स को और काफी बूस्ट मिलेगा।
ठीक है, ठीक है। अब आते हैं चैलेंजेस और किस तरह का कंपटीशन है इंडियन टॉयज मार्केट में, उस पर फटाफट से एक जवाब ले लेते हैं मनु जी से। मनु जी, जो डिग्री ऑफ कंपटीशन है वो किस तरह का है, किस तरह की इंडस्ट्री अभी वर्क कर रही है, और इसके साथ ही अभी फिलहाल मौजूदा लेवल पे इतने रिफॉर्म और इतने बड़े कदमों के बावजूद क्या चुनौतियां अब भी बनी हुई हैं?
देखिए, चुनौती सबसे बड़ी है कि कोई बहुत बड़ी दस कंपनियां नहीं है जिन्होंने इकोसिस्टम बना दिया हो, जिन्होंने ऑलरेडी एक एंसिलरी सिस्टम डेवलप करा हो जिसका पूरी इंडस्ट्री को डाउन द लाइन बेनिफिट होगा। तो बड़ी इंडस्ट्रीज ना होने की वजह से छोटी इंडस्ट्री भी डेवलप नहीं हो पा रही। इसका एक बहुत बड़ा रीजन ये भी है कि हमारे पास एक नेशनल टॉय पॉलिसी नहीं है। चाइना ने चौदह टॉय क्लस्टर बनाए, चौदह टॉय क्लस्टर पूरे विश्व में निर्यात कर रहे हैं। उन्होंने फोकस करा, raw material based toy cluster बनाए। हमने जो जितने भी टॉय क्लस्टर यहाँ पे बना रहे हैं वो अभी प्रस्तावित है, वो अनुमोदित है। उनमें कहीं पे अभी जमीन अवन, आवंटित नहीं हुई, कहीं पे फैक्ट्रीज बननी शुरू नहीं हुई और कहीं पे स्टेट टॉय पॉलिसी अभी इम्प्लीमेंट नहीं हुई। इसकी वजह से थोड़ा सा एक टाइम लैग जरूर है, लेकिन जब भी ये फैक्ट्रियां चालू होंगी तो हम भारत की ही नहीं और विश्व की भी टॉय व्यवस्था में अपना स्थान बनाने में सक्षम होंगे, ऐसा हमारा अनुमान है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और इसी सवाल के साथ अमिताभ सर मैं आपके पास आना चाहूंगा। समय कम है, संक्षेप में जाना चाहेंगे, किस तरह की रिकमेंडेशंस आपकी हैं?
देखिए, जो मनु जी ने कहा नेशनल टॉय पॉलिसी का, ये सबसे बड़ी रिकमेंडेशन है हमारी इंडस्ट्री की तरफ से कि एक यूनिफाइड कॉमन टॉय पॉलिसी हो जिससे आप जिस स्टेट में है वहां पे आप अपने इंडस्ट्री सेटअप करना चाहें। वो सबसे ये नहीं है कि जहां पे क्लस्टर फॉर्म हो रहा है या जिस स्टेट की टॉय पॉलिसी है आप अपने आप को शिफ्ट करें वहां पे जाने के लिए। आपका बेस जहां पे है, आपका स्किल सेट जहां पे, आप वहां पे करें। बहुत बार ये हो जाता है कि लेबर एक स्टेट में अवेलेबल है लेकिन पॉलिसी दूसरे स्टेट की ज्यादा अच्छी है, तो ये सब चीजें इनको खत्म करा जाए, एक कॉमन नेशनल टॉय पॉलिसी बनाई जाए। फिर इसके बाद जो <clears throat> अगली चीज है वो है कि आप <clears throat> जो एक्सपोर्ट्स के लिए ड्रॉबैक मिलता है वो India में बहुत कम है टॉयज के लिए। चाइना के अंदर अंदाजन 14 से 15% ड्रॉबैक मिलता है, सब्सिडी मिलती है। ये India के अंदर अभी जो है टॉयज के अंदर अंदाजन 2 से 2.5% के आपको ड्रॉबैक मिलता है, जो कि बहुत मेजर फर्क है। चाइना अपने कॉस्ट पे खेल जाता है और ऑर्डर ले जाता है, तो इस चीज को गवर्नमेंट को देखना है। तीसरा है जो India से फ्रेट रेट्स हैं एक्सपोर्ट के लिए, आज की डेट पे चाइना में चाइना का से आपको कंटेनर भेजना है यूएस, तो आप आराम से उसको दो हजार डॉलर के अंदर भेज सकते हैं, और India से वही जो आपको पांच हजार डॉलर का पड़ता है। तो ये ये चीज जो है वो हमारे एक्सपोर्ट के लिए काफी डेट्रीमेंटल है। फिर <clears throat> जो आखिरी चीज है वो है एक टॉयज पीएलआई। टॉय इंडस्ट्री के बारे में प्राइम मिनिस्टर बहुत आ, हमें प्रोत्साहन दे रहे हैं। बस एक पीएलआई के हमें इंतजार है कि पीएलआई जैसे हमारी अनाउंस होएगी तो बहुत सारी नई फैक्ट्रीज बनेंगी जो कि हमारे स्किल सेट को डेवलप करेंगे, हमारे सप्लाई चेन को इम्प्रूव कराएंगे और हमारे एक्सपोर्ट को इम्प्रूव कराएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। तो ये ये इस चर्चा का पूरा निचोड़ है और अपने दोनों खास मेहमानों का, मनु जी और अमिताभ जी, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपने इंसाइट्स भी दिए, आंकड़ों के जरिए भी बताया और चैलेंजेस और संभावनाओं का पूरा संसार जो है वो किस तरह से भारतीय टॉय इंडस्ट्री के लिए एक तरह से मोटिवेशनल फैक्टर का भी काम कर रहा है और उसके साथ ही बेहतर राह बना रहा है। इन सभी पर आपने रोशनी डाली, बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे आप दोनों का। तो इस पूरी चर्चा का निचोड़ यही है कि बेहतर तो हो रही है ये सेक्टर, बेहतर तो हो रही है इंडस्ट्री, लेकिन जरूरत है एक यूनिफॉर्म टॉय पॉलिसी की। पीएलआई आ जाए तो और बेहतर है इसमें, और इसके साथ ही जो एक्सपोर्ट में जो फ्रेट चार्जेस हैं उनमें एक कूल डाउन अगर देखने को मिले तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। फिलहाल इस खास चर्चा में इतना ही। उम्मीद है आपको ये चर्चा पसंद आई हो। देखते रहिए ET Now Swadesh। नमस्कार।